Hello students, welcome back to my channel smart study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 37 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट 26 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet force and pressure. An object can not move by itself. एक कोई भी ऑब्जेक्ट अपने आप मूव नहीं कर सकता है। It can not change its shape direction by itself. ना ही वो अपनी, देखो अगर वो मूव है, मूव कर रहा है तो वो रुक नहीं सकता। अगर वो मतलब मूव नहीं कर रहा तो वो अपने आप मूव नहीं कर सकता। वो अपनी शेप नहीं चेंज कर सकता, अपनी डायरेक्शन अपने आप चेंज नहीं कर सकता जब तक कि उस पर कोई बाहर से फोर्स ना लगाया जाए। The shape of an object can not be change without applying force. कोई भी फोर्स अगर अप्लाई नहीं करते हैं तो ना तो हम शेप चेंज कर सकते हैं, ना ही डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं उसकी। ठीक है, ये पिछली वर्कशीट में हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था। ठीक है, अब हम देखते हैं टाइप ऑफ फोर्स। फोर्स के दो टाइप होते हैं, कॉन्टैक्ट फोर्स और non contact force. Force between object in direct contact with each other. जब क्या होता है ऐसा फोर्स, क्या है कॉन्टैक्ट फोर्स के बारे में पढ़ रहे हैं कि ऐसा फोर्स जब क्या होता है जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है उसे हम कहते हैं कॉन्टैक्ट फोर्स, जैसे कि muscular force and friction force. ध्यान से समझो, जब क्या किया जाता है ऐसा फोर्स दो, दो देख एक ऑब्जेक्ट के बीच में और एक ऑब्जेक्ट के बीच में क्या होगा, आपको कॉन्टैक्ट कर रहे हो और उससे क्या हो रहा है, उसमें फोर्स लग रहा है। जैसे कि आपने एक बॉल को क्या किया, टच किया, बॉल को धक्का दिया, तो आपने बॉल को टच किया ना, तो ये कैसा फोर्स होगा, कॉन्टैक्ट फोर्स। और इसमें भी आपने देखो जब टच किया तो आपने अपनी ताकत लगाई बॉल को धक्का मारने के लिए ना, तो आपने क्या लगाई, अपनी ताकत लगाई, तो ये कैसा हो जाएगा, मस्कुलर फोर्स। अभी हम उसके बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले जब फोर्स कॉन्टैक्ट से लगाया जाता है, कॉन्टैक्ट होता है दो फोर्स के बीच में, तो उसे हम क्या, दो ऑब्जेक्ट के बीच में कॉन्टैक्ट होता है उसे हम क्या कहते हैं, कॉन्टैक्ट फोर्स। देखो muscular force, the force resulting due to the action of the muscles. जब एक्शन ऑफ मसल्स के कारण कोई फोर्स लगता है, आपकी मसल, मसल्स के कारण कोई फोर्स लग रहा है, तो उसे हम क्या कहते हैं, मस्कुलर फोर्स। देखो it is a muscles that enable us to perform the all activities involving movement और ब्लेंडिंग इन आवर बॉडी। देखो क्या कहा जा रहा है, एक बार फिर रीड करते हैं। It is a muscle that enable us to perform all activities involving movement और ब्लेंडिंग इन आवर बॉडी। देखो क्या कहा जा रहा है, हमारी बॉडी के अंदर जितनी भी मूवमेंट होती है वो कौन करवा रहा है हमको, मसल्स की वजह से हम इधर उधर एक्टिविटी कर रहे हैं, ये हमें कौन इसमें हमें एनर्जी दे रहा है या कौन हमें मतलब करने के लिए ताकत दे रहा है, तो वो है muscles. Animal like bulls, horse, donkey and camel also use muscular force to carry out different task of for us. जो एनिमल्स हैं जो क्या करते हैं, कैरी करते हैं, अ, सामान को, तो वो भी किसकी वजह से करते हैं, अपने मस्कुलर फोर्स की वजह से करते हैं। ठीक है, उनके पास क्या है, बहुत ज़्यादा ताकत होती है ना, फोर्स, मस्कुलर मसल्स उनके अच्छे होते हैं, जिसकी वजह से क्या करते हैं वो एक सामान, भारी सामान को उठा लेते हैं। Since muscular force can be applied only when it, it is contact with an object, it is called a contact force. देखो अब हम समझते हैं, यहाँ पे इसको समझो। Can you lift a bucket of water without holding it? क्या एक बकेट रखी गई है, एक बाल्टी रखी गई है, क्या आप उसको विदाउट होल्ड किए, बिना उसे टच किए उसको उठा सकते हैं?
Can you push or lift a book laying on a table without touching it? क्या एक टेबल पर बुक रखी है, क्या बिना टच किए उसे आप उठा सकते हैं या उसे धक्का कर सकते हैं? तो इन चीज़ों के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको उठाना पड़ेगा। और उठाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, किस चीज़ का यूज़ करना पड़ेगा, अपनी मसल्स का यूज़ करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी मसल्स का यूज़ करना पड़ेगा। तो इस तरह से जब मसल्स का यूज़ किया जाता है फोर्स लगाने के लिए तो उसे हम क्या कहते हैं, मस्कुलर फोर्स। और इस म-, ये मस्कुलर जो फोर्स है ये कैसी है, कॉन्टैक्ट फोर्स। आपने देखो अगर म-, बुक यहाँ पे रखी है, क्या आप बिना टच किए अपना फोर्स लगा के यहाँ दूर से खड़े फोर्स लगा रहे हो, उसको उठा लोगे? नहीं उठा सकते ना। उसके लिए आपको उसको बु-, जो बुक है उसे कॉन्टैक्ट लगाना पड़ेगा, उसे टच करना पड़ेगा, तब आप उसको उठा सकते हैं। तो ये था मस्कुलर फोर्स। अब हम देखते हैं फ्रिक्शन फोर्स। देखो फ्रिक्शन फोर्स में क्या कहते हैं, in our day to day life we experience that a ball rolling along the ground gradually slow down and finally come to rest. देखो मान लो ये एक बॉल है, इस तरह से आपने इसको पुश किया तो धीरे धीरे इस तरह से देखो क्या होगा, पहले तो धीरे धीरे ऐसे जाएगी, लेकिन फिर धीरे धीरे इसकी स्पीड कम हो जाएगी और फाइनली क्या हो जाएगी, ये एकदम रुक जाएगी, है ना। ये एक्सपीरियंस आपने कई बार किया होगा, ठीक है। तो देखो क्या कहा जा रहा है कि in our daily life to life we experience that a ball rolling along the ground gradually slow down, धीरे धीरे स्लो डाउन होएगी and finally come to rest, और धीरे क्या होगी, रुक जाएगी। Boat come to the rest if we stop rolling it. अगर हम जैसे कि बोट है इसको हम रोल करना बंद, जैसे इसको घुमाना बंद कर दे तो क्या हो जाएगा, ये स्टॉप हो जाएगी। अ कार और scooter stop once it engine is switch off. अगर कार और इंजन का हम जो कार और स्कूटर का इंजन ऑफ कर दे तो कार भी क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी। In all this no force appear to be acting on the object. हमें यहाँ पर कोई भी फोर्स नहीं, हमने तो सिर्फ चाबी घुमाई है या हमने तो सिर्फ कोई ज़्यादा फोर्स ही नहीं लगाया, बॉल के साथ तो कोई फोर्स लगाया नहीं, हल्का सा फोर्स लगाया था, फिर भी क्या कर रही है, ये मूव कर रही है और अपने आप रुक गई है। तो यहाँ पे क्या होता है, देखो यहाँ पे समझने के लिए हम समझते हैं, यहाँ पर काम आता है हमारा friction force. The force responsible for changing the state of motion is all this example is force of friction. यहाँ पे क्या है, हर देखो हर में क्या हो, चलती हुई बॉल थी वो रुक गई है ना, जो बोट थी उसको हिलाया नहीं तो चल रही थी लेकिन रुक गई। उसके बाद गाड़ी या स्टू-, स्कूटर का इंजन ऑन नहीं किया तो भी रुक गया है ना। तो देखो क्या हुआ, पहले तो अगर बॉल की बात करते हैं तो चल रही थी लेकिन धीरे धीरे फिर रुकी, धीरे धीरे कम हुई उसकी स्पीड, फिर वो रुक गई। तो यहाँ पे कौन सा फोर्स काम किया, यहाँ पे फोर्स काम किया फ्रिक्शन फोर्स। अब देखो फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है, फ्रिक्शन फोर्स को हम समझते हैं। फ्रिक्शन फोर्स जो होता है, जैसे कि ये अगर आपने इस डायरेक्शन में फोर्स लगाया है, है ना, तो फ्रिक्शन फोर्स हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, इस डायरेक्शन में फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। और ये कैसा है, कॉन्टैक्ट फोर्स, मतलब कि यहाँ पे कहाँ से कॉन्टैक्ट होगा, यहाँ की जो सरफेस है ना, जिस जहाँ पे बॉल रखी है उसकी सरफेस से ये कॉन्टैक्ट बनाएगा और बॉल को रोकने की कोशिश करेगा, अपोजिट करेगा, मतलब जो आपने किया है ना, आपने जो फोर्स लगाया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा। आइए हम रीड करते हैं force of friction. The force of friction always act on the moving object. हमेशा मूविंग ऑब्जेक्ट, अगर कोई बॉल रखी है, है ना, तो उस पर कोई फ्रिक्शन नहीं लग रहा है, लेकिन अगर वो मूविंग है तो मूविंग ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट पे हमेशा ये फोर्स लगता है।
Its direction is always opposite to the direction of motion. Motion के डायरेक्शन जिस जिसमें मूव कर रही है उसके अपोजिट होता है हमेशा इसका फोर्स, ठीक है। जो फ्रिक्शन फोर्स है वो हमेशा मूविंग, जिस डायरेक्शन में मूविंग कर रही है ना बॉल या कोई भी चीज़, तो उसके हमेशा अपोजिट होता है। It is also an example of contact force. Contact force है बिल्कुल, जैसे कि ये बॉल है तो ये जहाँ सरफेस से कॉन्टैक्ट हो रही है तो ये क्या हो जाएगी, कॉन्टैक्ट फोर्स हो जाएगा। This force arise due to the contact between surface. ये फोर्स क्यों अराइज हुआ है कि ये टच किया ना इसने, सरफेस को टच कर रही है ना, उसकी वजह से ये क्या हुआ, अराइज हुआ है। ध्यान से समझो एक बार फटाफट फिर समझाते हैं। फ्रिक्शन फोर्स जैसे कि ये बॉल है, ये इस तरह से मूव करती करती धीरे रुकेगी और यहाँ पर रुक जाएगी। अब हुआ क्या, जो फोर्स है वो किस तरफ लग रहा है, बॉल का इस तरफ लग रहा है, ठीक है। और जो फ्रिक्शन है वो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, तो यहाँ पे लगेगा फ्रिक्शन फोर्स, कहाँ लगेगा, यहाँ पे लगेगा, ठीक है। और सेकंड क्या कह रहा है कि हमेशा मूविंग ऑब्जेक्ट पर लगता है, अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। और थर्ड क्या है, कॉन्टैक्ट फोर्स है। अब हम यहाँ देखें कि कॉन्टैक्ट कहाँ हो रहा है, जैसे कि बॉल तो ये मूव कर रही है, लेकिन ये सरफेस पे तो जैसे पहले इसका ये कलर से समझते हैं, देखो देखो क्या कहा जा रहा है कि ये, ये सरफेस है, ठीक है, और ये यहाँ पे बॉल है, ठीक है। तो पहले क्या करेगा, पहले ये वाला पार्ट टच हुआ, ठीक है, पहले कौन सा पार्ट टच हुआ, बॉल को ये टच हुआ, फिर ये टच होगा, फिर ये टच होगा, तो जहाँ जहाँ से कॉन्टैक्ट होगा वहाँ वहाँ फ्रिक्शन लगेगा और वो जो बॉल है फाइनली क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। अभी थोड़ा ज़्यादा डिटेल में नहीं समझते, आगे हम करेंगे इस वर्कशीट में। अभी हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। देखो क्या कहा गया क्वेश्चन में, find the type of the force acting on the below situations. Okay, देखना है कि कॉन्टैक्ट फोर्स है या फिर कौन सा फोर्स है या फिर वो है नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स, ठीक है। अब board comes to the rest if stop rolling it. अगर बॉल को, बोर्ड को हम क्या कर देते हैं, स्टॉप कर देते हैं, तो वो क्या करती है बताओ, वो क्या करते हैं, स्टॉप हो जाते हैं। तो क्या फ्रैक्शन हुआ ये, तो यहाँ पे देखो हम कौन सा फोर्स, टाइप ऑफ फोर्स लिखना है, तो हम यहाँ पे, अ, कॉन्टैक्ट फोर्स लिख सकते हैं, है ना, या हम यहाँ पे लिख सकते हैं कौन सा फोर्स है ये, मस्कुलर फोर्स। क्यों, the board comes to the rest of with the rolling. Rolling क्या कर रहे हैं आप, कॉन्टैक्ट पे लगा रहे हो ना यहाँ पे, तो ये कैसा हो जाएगा, मस्कुलर फोर्स हो जाएगा। When a person lift a bucket of water, इससे भी क्या हो जाएगा, कॉन्टैक्ट फोर्स हो जाएगा, ये भी कैसा हो जाएगा, मस्कुलर फोर्स हो जाएगा। When a person hammer nail, जब नेल जो हथौड़ा है वो नेल पर मारा है तब भी ये भी क्या हो जाएगा, कॉन्टैक्ट फोर्स हो जाएगा, और ये भी कैसा हो जाएगा, मस्कुलर फोर्स हो जाएगा, ठीक है। तो तीनों ही क्या है, कॉन्टैक्ट एंड मस्कुलर फोर्स हो जाएंगे, ठीक है। अब हम करते हैं question number second. Question number second में क्या कहते हैं, देखो जरा एक second. Why do you think a ball rolling along the ground gradually slow down and comes to the rest? क्यों हो जाती है, because of, because of friction, है ना, हम लिख देंगे बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है, फ्रिक्शन फोर्स कर दो, ठीक है, बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन फोर्स के कारण क्या होता है, ये तो ये हम ये लिख देते हैं, ये लिख दो बिकॉज ऑफ Because of friction force. Friction force के कारण ही क्या होते हैं, बॉल जो रोलिंग बॉल है वो अपने आप क्या हो जाती है, स्लो डाउन हो जाती है और उसके बाद में रेस्ट पर चली जाती है। What type of force is friction? Friction कैसा टाइप है फोर्स का, कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट कैसा है बेटा बताओ। सरफेस से टच हो रहा है तो कैसा हो जाएगा, कॉन्टैक्ट हो जाएगा। एक्सप्लेन, हमें इसे एक्सप्लेन करना है तो एक्सप्लेन करने के लिए हम देखते हैं, यहाँ से लिखेंगे आप आंसर नंबर थ्री, ठीक है। The force is friction always act on the moving object, हमेशा मूविंग ऑब्जेक्ट पे काम करता है। Its direction is always opposite to the direction of motion. It is an contact force. It is, यहाँ से लिख दीजिएगा, it is an contact force. This force arise due to the contact between surface. तो ये हो जाएगा आंसर नंबर थ्री। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.